नमस्कार दोस्तों फीमेल बॉडिबिल्डिंग क्लब में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जिस फीमेल बॉडिबिल्डर के बारे में बात करने जा रहे हैं। उनका नाम आईरीन अंडिसन है। वो एक प्रफेशनल फीमेल बॉडिबिल्डर, IFBB प्रो कमपेटिटर और फिटनेस मॉडल है। आईरीन का जन्म 9 सितंबर 1966 को डेनमार्क, योरप में हुआ था। उनकी हाइप 5.7 इंच और इन सीजन उनका वजन 84 किलो और आफ सीजन उनका वजन 95 किलो रहता है। विमेन बॉडिबिल्डर्ज में फीमेल फुजीक और उनकी क्षमता को एक अलग ही उचाई तक लाखड़ा कर दिया है। आईरीन इस रेवलूशन का पार्ट रही है और हमें बहुत कुछ सिखाया भी है। आईरीन जेक वूड और विंग्स अव स्ट्रेंथ में पार्ट लेने वाली बेस्ट फीमेल बॉडिबिल्डर्ज में से एक है। जब वो 15 साल की थी तब से उन्होंने जिम स्टार्ट कर दिया था। उनको मसल मेमरी और मसल मेचोरिटी की वजह से बहुत फायदा हुआ है। वो बहुत समय तक ट्रेनिंग करती रही लेकिन फिर भी उनकी बॉडि के लिए यह नॉर्मल रहा है। सायंस भी यही कहता है कि अगर कोई बॉडि बिल्डर इतनी देर के लिए वरक आउट जारी रखता है तो उनके जीन्स में भी बदलाव आ जाता है और कंट्रोल हो जाता है। नाइस सिर जीनोम बल्कि उनके एक्सप्रेशन में भी बदलाव महसूस होता है। और शायद इसी वजह से मील या फिर फीमेल बॉडि बिल्डर उम्र बढ़ने पर भी पीक पर रहते हैं जो कि बाकी आथलीट्स के मुकाबले बहुत ज्यादा है। बॉडि बिल्डिंग डिसकावर करने से पहले ही आईरीन एक सीरियस आथलीट है। उन्होंने पहले से ही मार्शल आर्ट, जुडो और केक बॉकसिंग में ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी। और तभी वो सिर्फ 9 साल की थी। और कुछ साल बाद उन्होंने एक फ्रेंड का जिम था। उसमें उन्होंने वेट ट्रेनिंग शुरू कर दी। दुनिया की सबसे बहतरीन फीमिल बॉडी बिल्डर बनने के लिए आईरीन का यह पहला कदम था। अगर आप इनके बारे में आगे जानना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहे। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम हमारे फ्यूचर वीडियो में इनके बारे में और ज्यादा जानकारी देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बी स्ट्रॉंग और डोंट लेट एनिबडी हर्ट यू।